उना पुलिस को नशे के खिलाप बड़ी सफलता हाथ लगी है उना पुलिस की टीम ने पंजाब के एक सप्लायर को 11.24 ग्राम चिट्टा के साथ किरफतार किया है जिबकि अरोपी का एक साती पुलिस को चक्मा देकर मौके से फरार हो गया फरार युवक की तलाश के लिए से खोलबाल गड़ संकर पंजाब के रूप में हुई है एसपी उना विनो दिमान स्वें पकड़े हुए अरोपी से पूस्ताच में जुट गए हैं और यह जानने का प्रयास किया जा रहा है कि अरोपी चिट्टी की खेफ कहां से लाया था और आगे किसको इसके सप्लाई दी जाने थी उना पुलिस ने नाके के दरान पंजाव के युवख से 11.24 ग्राम चिट्टा प्रामत किया है पुलिस ने इस मामले में शामिल एक अरोपी रजित राना और फ्राजा पुत्र येश्पाल होश्यारपूर पंजाव को गिरफतार किया है वही मामले में शामिल एक अरोपी पुलिस को चक्मा देकर फरार हो गया चानकारी के अनसार उना पुलिस की टीम ने सच्च उना सदर्थाना सरफजी सिंग की अगवाई में पुराना हश्यारपूर रोड पर खनन और यातयात को लेकर नाके बंदी की हुई थी इस तोरान गालुबाल से उना की और एक बाईक पर सवार दू यूबक आये पुलिस ने उन्हें रोखने का इशारा किया लेकिन उन्होंने रुकने की बज़ाय यहां से भागने का प्रयास किया लेकिन एक यूबक पुलिस की हत्थे चड़ गया जबकि उसका साथ ही फरार हो गया ASP उन्ना विनो दिमान ने कहा कि पुलिस ने पंजाब के यूवक से चिट्टा परामत किया है पुलिस ने मामला दर्सकर आगामे कारवाही शुरू कर दी है वहीं भागे हुए यूवक की तलाश के लिए पुलिस टीमे रवाना कर दी गई है आज पुलिस ने पुरे उन्ना मी माइनिंग के किलाव और विदाव थालमिट के किलाव अव्यान चेट रखा है उसी कड़ में पुलिस ने एक नाका लगा रखा था पुराना हो शेयरफोर रोड पे वहाँ पे एक बाईक आती है पुलिस उसको रोकती है तो अचानक से वह एक काड़ी उसमें दो लड़के बैठे थे उसे काड़िस मांगे गए और उसमें अपनी गाड़ी तेज रखतारी से दड़ उसमें हमें एक बंदा लगा है हाथ लगा है जिसकी जब तलाशी ले गई तो उसके पास तकरीबन 11.24 ग्राम हिरोई बरामत हुई है तो सर जीक अभियान जो पुलिस दोरा नशे के खलाब शेड़ा गया है क्या आने वाले समय में भी अभियान जादी रहेगा जब तो आगे जैसे इंटरोगेशन में रिमांड लेगी पुलिस उसके इंटरोगेशन तब्रीश में जो भी आएगा आगे की कारवाई जो पुलिस आगे वी करीगा